आज की इस VEDIO में हम बहुत ही आम बीमारी के बारे में बात करने वाले हैं और वो है ACIDITY. ACIDITY एक ऐसी समस्या है जो सभी लोगों को कभी ना कभी परेशान करती रहती है। आज की इस VEDIO में हम ACIDITY की होम्योपैथिक treatment के बारे में बात करने वाले हैं और ACIDITY कम करने के लिए कौन से HOMOEOPATHIC MEDICINES लेना है, कब लेना है और दिन में कितनी बार लेना है, ये भी डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। मैं हूं DR PATHAN और आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। HYPERACIDITY, जिसे आमतौर पर ACIDITY कहा जाता है, ये एक ऐसी SITUATION है जिसमें पेट के अंदर एसिड का सबसे ज़्यादा DISCHARGE, पेट में जलन और दर्द, भूख न लगना, उल्टी होना, पेट फूलना, सीने में जलन होना और सीने में दर्द होना जैसी SYMPTOMS पैदा करता है। अगर इस SITUATION को सही तरह से MANAGE न किया जाए तो ये गैस्ट्रिक अल्सर, अपचन यानी कि इंडाइजेशन, वज़न बढ़ना, सूजन होना और दर्द जैसी परेशानियों को पैदा कर सकती है। HYPERACIDITY आमतौर पर कई बाहरी फैक्टर्स जैसे इम्प्रॉपर डाइट, स्मोकिंग और शराब के हैबिट से होती है। फिजिकल एक्टिविटीज़ की कमी, इरेगुलर ईटिंग हैबिट्स, टेंशन और कुछ दवाओं के लंबे वक्त तक इस्तेमाल करने से भी ACIDITY का खतरा बढ़ जाता है। प्रेगनेंसी, मोटापा, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, उम्र का बढ़ना और उपवास रखना भी कई ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से HYPERACIDITY हो सकती है। पारंपरिक रूप से प्रोटीन पंप इनहिबिटिंग दवाओं का उपयोग ACIDITY के इलाज के लिए किया जाता है, जैसे कि ओमेप्राजोल, पेंटाप्रोजोल, रैबेप्राजोल। इसके सब दवाइयाँ हालांकि लंबे वक्त तक दवाइयाँ खाने से भी साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कूल्हे यानी कि हिप और रीढ़ यानी कि स्पाइन में ऑस्टियोपोरोसिस संबंधी फ्रैक्चर और इंटेस्टाइन रिलेटेड और कई तरह के इन्फेक्शन हो सकते हैं। बात करते हैं ACIDITY के लिए होम्योपैथिक treatment के बारे में। होम्योपैथिक डॉक्टर कई ज़्यादा सेफ और इफ़ेक्टिव दवाएं प्रिस्क्राइब करते हैं जो ACIDITY और इससे जुड़ी कई और SYMPTOMS को ठीक करने में इस्तेमाल किया जा सकता है। कई होम्योपैथिक दवाइयाँ ACIDITY और उससे जुड़ी कई SYMPTOMS जैसे कि सीने में जलन होना, पेट में दर्द होना, सोने में परेशानी होना, मतली या फिर उल्टी होना, इसके लिए भी इस्तेमाल की जा सकती है। होम्योपैथिक दवाओं को इस स्तर तक पतला किया जाता है जहां वे अपने औषधीय गुणों को बरकरार रखती है, लेकिन किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स का कारण नहीं बनती है और सभी उम्र के लोगों को इसका इस्तेमाल करना सेफ माना जाता है।
अब बात करते हैं उन होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जिनको लेने से आपकी ACIDITY हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। इसमें पहली होम्योपैथिक रेमेडी है होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन। होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन में आपको चार तरह की मेडिसिन लेना है। पहला है रोबिनिया थर्टी एक्स पोटेंसी, दूसरा है पल्सेटिला थर्टी एक्स पोटेंसी, तीसरा है एंटीमोनियम क्रूडम थर्टी एक्स पोटेंसी और चौथा है कार्बो वेजिटेबलिस थर्टी एक्स पोटेंसी। ये चारों मेडिसिन आपको बराबर करके थर्टी एम एल करना है, यानी कि एक थर्टी एम एल की खाली बोतल लेना है, उसमें रोबिनिया थर्टी सेवन पॉइंट फाइव एम एल लेना है, पल्सेटिला थर्टी सेवन पॉइंट फाइव एम एल लेना है, एंटीमोनियम क्रूडम थर्टी सेवन पॉइंट फाइव एम एल लेना है और कार्बोवेज थर्टी सेवन पॉइंट फाइव एम एल लेना है। ये सब मिलाकर आपको थर्टी एम एल कर लेना है। फिर इस मेडिसिन को बीस बूंद एक चम्मच पानी में डालकर खाना खाने से आधा घंटे पहले पी लेना है। दूसरी मेडिसिन है nux vomica thirty X potency. Nux vomica thirty X potency ये दवाई सीने में जलन, उल्टी, मतली और ACIDITY कम करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। नक्स वोमिका थर्टी आपको दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर को और दो बूंद शाम को खाना खाने से आधा घंटे पहले पी लेना है। तीसरी मेडिसिन है robinia thirty X potency. Robinia thirty X potency ये भी मेडिसिन ACIDITY कम करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव और इम्पोर्टेंट रेमेडी है। रोबिनिया थर्टी आपको दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर को और दो बूंद शाम को खाना खाने से आधा घंटे पहले पी लेना है। याद रहे, ये सब दवाइयाँ आपको एक साथ बारी बारी से लेना है जब तक कि ACIDITY पूरी तरह से ठीक न हो जाए या फिर कम से कम छः महीने तक आपको लेना है। ये सब दवाइयाँ लेने से पहले आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। उम्मीद है कि ये VEDIO आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट VEDIO में, तब तक के लिए धन्यवाद।